दोस्तों, आज हम बात करेंगे pakistan Vs ZImbabwe पहले टेस्ट मैच के दूसरे दिन के खेल का। बात को आगे बढ़ाऊं उससे पहले बस आपसे गुजारिश है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए और कमेंट करके आप मुझे ज़रूर बताएं कि इस चैनल पर मैं आगे किस तरह के कंटेंट लाया करूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। ऑस्ट्रेलिया के दिग्गज बैट्समैन मार्क वॉ सात बार, कुमार संगकारा छः बार, वीरेंद्र सहवाग छः बार, माइक हसी छः बार, सचिन तेंदुलकर पाँच बार, डॉन ब्रेडमैन दो बार। ये क्या सुनाया मैंने अभी आपको? ये नंबर्स क्या थे? ये नंबर्स थे जो ये बैट्समैन, जिनके बड़े बड़े बैट्समैन का नाम लिया है मैंने, ये अपने करियर में कितनी बार टेस्ट मैच की पहली बॉल पे, अपनी अपनी इनिंग्स की पहली बॉल पे आउट हो गए, यानी कि golden duck इन्होंने कितनी बार बनाया, ये मैंने सुनाया। तो जिम्बाब्वे के खिलाफ पहले टेस्ट मैच में Babar Azam भी golden duck पे आउट हो गए। कोई बात नहीं, ऐसा होता है और बड़े बड़े खिलाड़ियों के साथ होता है। मैंने लिस्ट अभी आपको गिनवा दी, छोटी सी लिस्ट। लिस्ट तो बहुत लंबी है, कुछ प्रमुख नाम, कुछ इंपॉर्टेंट नाम जिनको आप जानते हैं, जिनको पूरी दुनिया जानती है और जिनके बारे में कहा जाता है कि ये बैटिंग की किताब है अपने आप में, वो बड़े बड़े खिलाड़ी कितनी बार जीरो पर आउट हुए पहली बॉल पे, ये मैंने आपको आज सुना दिया। तो Babar Azam भी आउट हुए, कोई बड़ी बात नहीं है, बहुत ही नॉर्मल चीज़ है और इस बात के लिए Babar Azam को आप क्रिटिसाइज़ नहीं कर सकते। ये it happens, test cricket है, क्रिकेट है, किसी भी तरह की क्रिकेट है, उसमें ऐसा होता है, बैट्समैन गया पहली बॉल पे ही आउट हो गया, ये होता है। तो आप कहेंगे यार जिम्बाब्वे के खिलाफ कैसे हो सकता है? ठीक है, बड़े बड़ी टीमों के खिलाफ हो तो समझ में आता है, जिम्बाब्वे के खिलाफ कैसे हो सकता है? जिम्बाब्वे के खिलाफ Babar Azam zero पे आउट कैसे हो सकते हैं? तो जिम्बाब्वे की कहानी सुनाता हूँ। 1992 का साल था, जिम्बाब्वे का पहला टेस्ट मैच था और उस पहले टेस्ट मैच किससे था पता है आपको? पहला टेस्ट मैच जिम्बाब्वे का था इंडिया से, और उस मैच में सचिन तेंदुलकर जीरो पर आउट हुए थे। हालांकि वो golden duck नहीं था, तीन बॉल खेल करके आउट हुए थे। तो जिम्बाब्वे अपने पहले मैच में सचिन तेंदुलकर को जीरो पे आउट कर सकता है, तो जिम्बाब्वे Babar Azam को, जिम्बाब्वे के बॉलर्स Babar Azam को क्यों नहीं आउट कर सकते? होता है यार, क्रिकेट में ये चीज़ें लगी रहती हैं। तो अगर कोई आपसे कह रहा है कि Babar Azam ZImbabwe के खिलाफ जीरो पे आउट हो गया, पहली बॉल पर आउट हो गया, इसलिए ख़राब बैट्समैन है, उनकी बातों पे ध्यान मत दीजिए, उनकी बातों को सुनिए मत। ऐसे लोगों को क्रिकेट की समझ नहीं होती, अगर समझ होती है फिर भी कहते हैं तो इसका मतलब है कोई एजेंडा चला रहे हैं। तो ऐसे एजेंडा वाले लोगों की बातें मत सुनिए। Babar Azam world class batsman पहले भी थे, आज भी हैं, आगे भी रहेंगे। ये छोटी सी बात थी, it happens. अब आगे बढ़ते हैं टेस्ट मैच पे। क्या इनिंग्स खेली Fawad Alam ने, बेहतरीन सेंचुरी, और चार मैच में चार बार उन्होंने 50 प्लस का स्कोर बनाया, चारों को जो उन्होंने 100 में कन्वर्ट कर दिया है। Fawad Alam जो है 90 साल पुराना रिकॉर्ड तोड़ने के करीब आ गए हैं। 90 साल पहले वेस्ट इंडीज़ का एक युवा बैट्समैन 1931 में अपने करियर, टेस्ट करियर के पहले लगातार छः पारियों में जो है उसने जब भी 50 पार किया तो 100 बनाए। उस बैट्समैन का नाम था जॉर्ज हैडली, ज़बरदस्त बैट्समैन थे।
और उसके बाद अब लग रहा है Fawad Alam चार बार लगातार कर चुके हैं और दो बार और ऐसा उनको करना है तो वो जॉर्ज हेडली की बराबरी कर लेंगे। एक ऐसा बैट्समैन जो नौ ग्यारह साल बाद शायद Fawad Alam वापस लौटे, मतलब बहुत ही सालों के बाद एक बैट्समैन की नेशनल टीम में एंट्री होती है, दोबारा से वापसी होती है, और वो बैट्समैन जो है पिछले कुछ महीनों में जब भी उसको मौका मिला है, कमाल के प्रदर्शन से, बेहतरीन खेल से फैंस का दिल जीता है, अपनी टीम को आगे रखा है, अपने मुल्क को आगे रखा है। तो Fawad Alam को सैल्यूट तो बनता है बॉस। और पाकिस्तान की पूरी टीम ने ठीक ठाक खेल दिखाया है, बहुत बड़ी लीड पाकिस्तान को हो गई है। यहाँ से पाकिस्तान डिक्लेयर भी कर दे तो मुझे लगता है इनिंग्स की जीत हो सकती है, हो जानी चाहिए। अब बहुत लोग इस बात की शिकायत कर रहे हैं कि पाकिस्तान जो है यार बहुत स्लो खेल रहा है। देखो श्रीलंका बांग्लादेश में कितनी तेज़ बैटिंग हो रही है, श्रीलंका की टीम क्या कमाल बैटिंग कर रही है, श्रीलंका की टीम कहाँ खेल रही है अभी तो देखो। श्रीलंका की टीम कैंडी में खेल रही है और कैंडी में बांग्लादेश और श्रीलंका के बीच जो मैच हुआ था तेरह सौ रन के करीब रन बन गए थे, विकेट दस बारह ही गिरे थे यार। ऐसी ऐसा कोई टेस्ट मैच होता है क्या? ऐसे टेस्ट मैच में तो पिच बनाने वाले पे कार्रवाई होनी चाहिए, उस पर एक्शन होना चाहिए था। ऐसे ऐसे पिचों पे, ऐसी पिचें जैसी पिचें बांग्लादेश और श्रीलंका के बीच यूज़ हो रही हैं, खास करके पहले टेस्ट मैच जैसी पिच थी, ऐसी पिचें जो है टेस्ट क्रिकेट के लिए ख़राब है, ऐसी पिचें टेस्ट क्रिकेट को नुकसान पहुंचाती हैं। ZImbabwe में बहुत ज़्यादा तेज़ गति से रन जैसी पिच है उस पर बनाना बहुत उचित नहीं है। बहुत ज़्यादा तेज़ गति से आप कोशिश भी आपको नहीं करनी चाहिए, ऐसा करने पे आपसे विकेट गिरने का संभव विकेट गिरने का खतरा रहता है। और ऐसा हुआ भी, जब भी कोई बैट्समैन ने एक्सेलरेट करने की कोशिश की उन्होंने विकेट गंवाया अपना। तो जिस तरह से जिस पेस से पाकिस्तान ने बैटिंग की है वही पेस इस टेस्ट मैच के लिए ठीक थी। ओवरऑल भी आप देखेंगे तो पाकिस्तान का जो रन रेट है आज तक, हिस्ट्री से लेके आज तक 2.91 रन पर ओवर का है और उसी के आसपास पाकिस्तान ने इस मैच में भी बैटिंग की है, उसी रफ्तार से बैटिंग किया। पूरे के इतने दिन बचे हैं तो बस शोशेबाजी के लिए क्यों तेज़ खेल के बैट्समैन अपना विकेट गंवाए भाई। पहले तो जीत आपको अपनी पक्की करनी है, आपको मैच पे अपनी पकड़ बनानी है, वो ज़्यादा ज़रूरी है कि शोशेबाजी करनी है, शॉट्स खेलने हैं और आपको सबको एंटरटेन ही करना है। टेस्ट मैच दर्शकों के एंटरटेनमेंट के लिए, चौके छक्के से एंटरटेनमेंट के लिए नहीं होता है। टेस्ट मैच होता है, कैलिबर टेस्ट होता है बैट्समैन का, टेम्परामेंट टेस्ट होता है, विकेट पर टिकने की क्षमता का भी टेस्ट होता है। कुछ बैट्समैन होते हैं जो बहुत तेज़ खेलते हैं, चाहे वो किसी फॉर्मेट पर खेले, जैसे अपने वीरेंद्र सहवाग थे, आपके शाहिद अफरीदी थे, बहुत सारे ऐसे क्रिकेटर होते हैं जो तेज़ ही खेलते हैं। ऐसी बात उन लोगों को छोड़ दिया जाए तो टेस्ट मैच का मेन मकसद होता है कि आपको पहले अपनी पकड़ बनानी है मैच पे और उसके बाद आप देखिए उसी से दर्शक एंटरटेन होते हैं। अब सिडनी टेस्ट मैच में हनुमा विहारी और रविचंद्रन अश्विन ने जैसी बैटिंग की थी वो केवल ब्लॉक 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 ही की थी, सारी गेंदें रोकी थी, डिफेंड किया था। क्या उससे एंटरटेनमेंट हमें नहीं हुआ था? बहुत हुआ था। तो टेस्ट मैच केवल रन रेट के लिए नहीं होता है। आप टी ट्वेंटी क्रिकेट के एरा में आप चाहेंगे एक टेस्ट मैच में भी ऐसी बैटिंग हो तो ये सही एक्सपेक्टेशन नहीं है। तो बहरहाल कुल मिलाकर के पाकिस्तान ने इस टेस्ट मैच में वैसा ही परफॉर्म किया जैसी उसकी उम्मीद थी। Babar Azam का जीरो आउट होना उनके फैंस को ज़रूर निराश कर गया, लेकिन जैसा कि मैंने पहले कहा क्रिकेट में ये सब चीज़ें लगी रहती हैं। तो वेल प्लेड पाकिस्तान, जल्दी से इस मैच को जीतिए।
फिर आगे अगले वीडियो में और आगे की बात करेंगे। और दोस्तों मैं इस चैनल, अब चैनल आपका काफ़ी, आपके दोस्त का चैनल अब काफ़ी ग्रो कर रहा है, दस हज़ार सब्सक्राइबर के हम करीब पहुंच गए हैं। जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो उसमें मुझे दस हज़ार सब्सक्राइबर के लिए अस्सी सब्सक्राइबर की और ज़रूरत है। तो मुझे लगता है कि आप जल्दी इसको पूरा कर देंगे और उसके बाद फिर हम आगे का रास्ता तय करेंगे। तो अब मैं चाहता हूँ कि इस चैनल पर किस दिन क्या मैं लेकर के आऊँ, कौन सा प्रोग्राम लेकर के आऊँ, किस टॉपिक पर बात करूँ, इसको मैं फिक्स करना चाहता हूँ। देखिए कोई मैच होगा तो उस पर तो हम लगातार बात करेंगे ही करेंगे, लेकिन मैच के अलावा अन्य दिनों में अलग, बाकी दिनों में मैं चाहता हूँ कोई एक शेड्यूल बन जाए, सप्ताह में दो या तीन ऐसे वीडियो हो, टॉपिक हो जिस पे मैं खास दिनों में वीडियो लेकर के आपके पास ज़रूर आऊँ। जिसमें एक दिन तो मैं सोचता हूँ कि मैं हर फ्राइडे को एक ऐसा वीडियो लेके आऊँ जिसमें इंडिया पाकिस्तान राइवलरी या इंडिया पाकिस्तान के जो क्रिकेट के किस्से हैं उसकी बात लेके लेकर के आऊँ। फिर मैं एक दिन ऐसा वीडियो लेकर के आऊँ जिसमें वर्ल्ड क्रिकेट से जुड़े स्टैट से जुड़े कुछ कहानियाँ हों, किस्से निकलते हों तो वो लेकर के आऊँ, कुछ एक्सप्लेन करूँ। तो आप भी मुझे सुझाव दीजिए, सजेस्ट कीजिए, कमेंट में मुझे बताइए कि मुझे किन किन टॉपिक्स पर रेगुलर वीडियो बनाना चाहिए और किस दिन कौन सा वीडियो बनाना चाहिए। आप इस चैनल की जान हैं, आपकी बदौलत ही यह चैनल आगे बढ़ रहा है। तो ये चलेगा उसी तरीके से जिस तरीके से आप चाहेंगे। और मैं चैनल पे बहुत लोग मुझसे ये भी शिकायत करते हैं कि मैं पाकिस्तान के वीडियो क्यों ज़्यादा बना रहा हूँ। देखिए भाई साहब, इस चैनल पर करीब 80 वीडियो है और इस 80 वीडियो में 12 या 14 वीडियो जो है पाकिस्तान इंडिया से रिलेटेड है या पाकिस्तान में कोई मैच हो रहा होता है तो उस पर हम बनाते हैं। तो कहाँ मैं पाकिस्तान की वीडियो ज़्यादा बना रहा हूँ, ये तो एक बात हो गया। दूसरी बात ये है कि ये ग्लोबल ज़माना है, आपकी दुनिया में आपको, आप कहीं भी रहें आपको देखने चाहने वाले कहीं भी हो सकते हैं। तो मेरे वीडियो जो लोग देखेंगे या जो लोग देख रहे हैं उनके हिसाब से कंटेंट तैयार करना मेरा फ़र्ज़ बनता है और उनके लिए जो ज़रूरी कंटेंट है, जो लगातार जो समय देते हैं मेरे वीडियोस को, टाइम देते हैं, जो मुझे अप्रिसिएट करते हैं, जो मेरे काम को, उनके लिहाज से कंटेंट बनाना, उनके हिसाब से कंटेंट बनाना मेरी जिम्मेदारी है। चाहे वो पाकिस्तान के हों, चाहे इंडिया के हों, चाहे अमेरिका में रह रहे हों, चाहे वो अंटार्कटिका में रह रहे हों, जो मेरा वीडियो देखेगा मैं उसके लिए ही वीडियो बनाऊँगा ना भाई साहब। और मैं अपने वीडियो बनाने के लिए किसी को नीचा दिखाने की कोशिश नहीं करता हूँ, किसी को गाली देने की कोशिश नहीं करता हूँ। मैं हमेशा कहता हूँ कि एक ट्रू क्रिकेट फ़ैन हूँ, क्रिकेट की बात करूँगा और जो भी अच्छा खेलेगा उसकी तारीफ़ करूँगा, चाहे वो पाकिस्तान का हो, चाहे वो मेरे अपने मुल्क इंडिया का हो। ज़बरदस्ती की बैशिंग अपन नहीं करते, किसी को बुरा भला नहीं कहते। कोई बुरा करेगा, कोई ख़राब खेलेगा तो उसकी आलोचना होगी, उसको क्रिटिसाइज़ करेंगे, लेकिन जबरन नहीं करेंगे। तो दोस्तों ये छोटा सा वीडियो था, उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and love you.